दुनिया में कुछ ऐसे प्लेसेस भी हैं जिसने पैरानॉर्मल एक्सपर्ट्स को भी हैरत में डाल दिया। आज की कहानी किसी एक घटना पे बेस्ड नहीं है। आज हम आपको दुनिया की कुछ ऐसी ही जगहों के बारे में बताएंगे जिसे सबसे भूतिया माना जाता है और उन प्लेसेस से जुड़ी कहानियों को भी आपको बताएंगे। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका mysteropedia में। बिना टाइम वेस्ट किए कहानी को शुरू करते हैं। पहली कहानी भारत के एक ऐसे गांव की है जहां के लोग साए के डर में रात भर नहीं सो पाते हैं। शाम ढलते ही उस गांव के लोग अपने घरों के दरवाजे बंद कर लेते हैं और कुछ लोग उस गांव के मंदिर में अपनी सलामती के लिए प्रार्थना और भजन कीर्तन करने लग जाते हैं। उस गांव के लोगों को लगता है कि रात को रूहानी ताकतें उन्हें परेशान कर सकती हैं। ऐसा क्या है इस गांव का रहस्य और कौन इन्हें परेशान कर रहा है, आइए आपको विस्तार से बताते हैं। ये मध्य प्रदेश के बैतूल जिले का निर्गुण गांव है। इस गांव में दिन तो सामान्य होते हैं लेकिन रातें डरावनी हो जाती हैं। सूरज ने जैसे ही आंखें बंद की, यहाँ के लोगों में खौफ दौड़ने लगता है। रात को बुरी आत्माएं लोगों में इस कदर भर जाती हैं कि दिन में उजालों में भी लोग इनकी बातें करके सहम जाते हैं। यहाँ के स्थानीय लोगों को उनके परिवार वाले रात को खेत पर जाने से भी मना करते हैं। घर के कोने में बैठकर लोग रात गुजारते हैं और रात भर भगवान से ये दुआ करते हैं कि खौफ का वो साया उनके पास भी ना भटके और ना ही कोई रूहानी ताकत उनके घर तक दस्तक दे। चाहे अमावस की रात हो या पूर्णिमा की, रात ढलते ही मंदिरों में लोग भजन कीर्तन के लिए निकल जाते हैं और दूसरी तरफ घरों में कुंडियां लग जाती हैं। गलियों में धड़कन बढ़ा देने वाला सन्नाटा छा जाता है। अगर वो सन्नाटा कभी टूटता है तो कुछ रहस्यमयी आवाज़ें सुनाई पड़ती हैं। आखिर क्या है ये अनजाना डर? कौन है इस गांव में जो रात होते ही घर की कुंडियां खटखटाने लगता है? कौन है वो भूत जिसके डर में गांव के 2000 लोग बेबस और लाचार हो जाते हैं? इसके सच को तलाशने के लिए आज तक की टीम इस गांव में पहुंची। इस टीम में इंडियन पैरानॉर्मल सोसाइटी के gaurav tiwari और उनके दो साथी भी थे। उन्होंने रात भर उस गांव की पड़ताल की। इसके लिए उन्होंने अपने पास गैजेट्स रखे जिससे उनके बारे में पता लगाया जा सके और उन्हें पता चला कि ईएमएफ रीडर की रीडिंग बहुत ज़्यादा थी। ईएमएफ रीडर बेसिकली जब निगेटिव एनर्जी के संपर्क में आता है तो उसकी रीडिंग बढ़ जाती है। खंडहर हो चुकी इमारतों और शापित जगहों पर तो रूहों का कब्जा होता ही है, लेकिन इंसानी जीवन का अंतिम पड़ाव कहे जाने वाले कब्रिस्तान में भी रूहों की मौजूदगी को दर्ज किया जाता रहा है। अगली कहानी एक ऐसे ही कब्रिस्तान की है।
लंदन स्थित हाईगेट कब्रिस्तान में स्थानीय लोगों ने हर रात पिशाचों को अपना डेरा जमाए देखा है। वह रात के समय खून की तलाश में इधर उधर घूमते हैं और अपनी राह में आने वाले हर इंसान को अपना भोजन बना लेते हैं। हाईगेट कब्रिस्तान के कई गेट हैं। यह वही स्थान है जहां दास कैपिटल के राइटर कार्ल मार्क्स को दफन किया गया था। वर्ष 1839 में जब लंदन अत्यधिक मृत्यु दर जैसी हालातों से जूझ रहा था, तभी इस कब्रिस्तान को बनाने का काम शुरू किया गया था। लंदन में रोज काफ़ी लोग मर रहे थे, जिन्हें दफनाने का स्थान नहीं मिल रहा था। लोग अपने प्रियजनों को घरों के आसपास दफनाने के लिए मजबूर थे, लेकिन ऐसा करने से बदबू और अन्य बीमारियां फैलने लगी थी। इसी समस्या को हल करने के लिए हाईगेट कब्रिस्तान का निर्माण कराया गया था। हाईगेट कब्रिस्तान में ना जाने कितने मृत लोगों के शरीर दफन हैं, जिनकी रूहें अकाल मृत्यु के कारण इस स्थान पर अपना डेरा जमाए हुए है। ऐसा नहीं है कि यहाँ आत्माओं और पिशाचों को किसी खास दिन ही देखा जाता है, बल्कि यहाँ तो हर रात एक खौफनाक खेल खेला जाता है, जिसके गवाह कई बार स्थानीय लोग बन चुके हैं। लेकिन इस खेल को देखने के बाद उनके साथ कोई ना कोई हादसा भी जरूर होता है, जिसकी वजह से कभी भी वह इस बात का जिक्र नहीं कर पाए कि आखिर उन्होंने वहाँ ऐसा क्या देखा था। 1970 की बात है, जब स्कूल में पढ़ने वाली दो छात्राओं ने यह दावा किया था कि उन्होंने कब्रिस्तान के किनारे वैम्पायर को देखा है। इस घटना के बाद वहां घूम रहे एक प्रेमी जोड़े ने भी एक वैम्पायर को देखने की बात स्वीकार की थी। उनका कहना था कि कब्रिस्तान के तीसरे गेट के पास उन्होंने एक अत्यधिक लंबे चौड़े आदमी को देखा था जो एक इंसान का खून पी रहा था। उसे देखकर उनके होश उड़ गए और वो भागने लगे। वह वैम्पायर धीरे धीरे उनके पास आने लगा, लेकिन किसी तरह वो अपनी जान बचाकर भागे। इस घटना के बाद कई अन्य लोगों ने भी वैम्पायर को घूमते फिरते देखा है। इसलिए आज इस स्थान पर किसी शव को दफनाया नहीं जाता है और न ही इस स्थान पर कोई आता जाता है। अगली कहानी है एक भूतिया सुरंग की। इस टनल के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। यहाँ इतना रूहों का खौफ है कि इंसान माचिस की तीली जलाने मात्र से कांप उठता है। यह सुरंग कनाडा के ओंटारियो के नियाग्रा फॉल्स के पास स्थित है। इसका निर्माण सन 1900 में उस इलाके में पानी के बहाव को पास के खेतों की तरफ मोड़ने के लिए ग्रांड ट्रैक रेलवे लाइंस के ठीक नीचे किया गया, जो कि लगभग 16 फीट ऊंची और 125 फीट लंबी है।
सुरंग के निर्माण के बाद सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन कुछ समय बाद ही एक ऐसा हादसा हुआ जिसने आसपास के लोगों को हिला कर रख दिया। इसके आसपास उस वक्त कुछ खास आबादी नहीं थी और इस सुरंग में हमेशा पानी भी नहीं भरा रहता था। जब पानी बढ़ जाता तब इस टनल का प्रयोग किया जाता था। उस समय इसमें कई हादसे हुए, जिनमें से एक हादसा ऐसा था जिससे आज भी ओटेरियो उबर नहीं पाया है। यह उस समय की बात है जब इस सुरंग में पानी नहीं था। उस समय इसके दक्षिण की तरफ एक लकड़ी का घर था। उस घर में एक बाप बेटी रहा करते थे। उस रात सुरंग के पास बहुत तेज हवा चल रही थी और चारों तरफ भयानक अंधेरी रात थी। इसी दौरान उस मकान में अचानक आग लग गई। उस समय घर में वो लड़की अकेले अपने पिछले कमरे में थी। हवा का रुख भी उसी तरफ था और देखते देखते आग ने पूरी तरह उस मकान को अपने आगोश में ले लिया। तब लड़की को आग का पता चला तो वो घर के पिछले हिस्से से भागने के लिए उठी। तब तक आग ने रौद्र रूप धारण कर लिया था और मकान का एक हिस्सा उसके ऊपर आ गिरा। लड़की किसी तरह वहां से भाग निकली। उसके कपड़ों में आग लग चुकी थी। लड़की खुद को बचाने के लिए सुरंग की तरफ भागी ताकि वो पानी में कूद सके, लेकिन जब तक वो वहां तक पहुंची वो बुरी तरह जल चुकी थी और उसने सुरंग में छलांग लगाई तो सीधे जमीन पर आ गिरी, क्योंकि सुरंग में उस समय पानी नहीं था। आग से बुरी तरह लिपटी हुई उस लड़की की चीख उस इलाके में गूंज गई। उसकी चीखें इतनी भयानक थी कि आसपास के कई लोग वहां आ पहुंचे और ऊपर से आग से लड़ती हुई इस लड़की को देखते रहे, लेकिन किसी ने भी उसे बचाने की हिम्मत नहीं की और आखिरकार आग से हार कर उस जवान लड़की ने अपना दम तोड़ दिया। इसके अलावा एक और हादसा इस सुरंग में हुआ। यह हादसा भी एक युवती के साथ ही हुआ। सुरंग के आसपास के लोगों का मानना है कि एक बार रात में कुछ वहशी दरिंदों ने एक लड़की के साथ इसके अंदर सामूहिक बलात्कार किया था। इतना ही नहीं, रेप करने के बाद उन दरिंदों ने अपनी काली करतूत छिपाने के लिए उस बेचारी लड़की के ऊपर तेल डालकर उसे जला दिया था। लोगों का कहना है कि उस समय वो लड़की भी बहुत भयानक रूप से चीख रही थी, लेकिन आसपास के लोगों ने पुराना हादसा देखा था तो उन्हें लगा कि शायद उसी लड़की की रूह चीख रही है। सुबह जब लोग सुरंग के पास गए तो देखा कि एक लड़की का अधजला शव जमीन पर पड़ा था और सुरंग की दीवारों पर उस लड़की के जलने के निशान भी मौजूद थे। तब से लेकर आज तक उस सुरंग के आसपास रात में गुजरने से भी लोग डरते हैं।
लोगों का कहना है कि आज भी रात में कोई उधर से गुजरता है तो अंदर से सिसकने और शरीर के जलने जैसी बदबू आती है। ऐसा माना जाता है कि कोई भी सुरंग में रोशनी करता है तो उन दोनों ही लड़कियों की रूहें परेशान हो जाती हैं। एक बार सुरंग की सफाई के लिए एक आदमी सुरंग में गया था। उस समय वो सुरंग की सफाई करते करते थक गया था। उसी समय उसने अपने पास से एक सिगरेट निकाली और उसे जलाने के लिए माचिस निकाली। जैसे ही उसने माचिस जलाई, माचिस बुझ गई। उसने दोबारा कोशिश की तो तेज हवा सुरंग की तरफ से चलने लगी। उसके बाद वो वहां से उठा और हवा से बचने के लिए सुरंग के अंदर चला गया और एक कोने में जाकर माचिस जलाने लगा। जैसे ही उसने तीसरी बार माचिस जलाई, तभी एक भयानक चीख उस सुरंग में गूंज गई और उस सफाई कर्मी ने अपने सिर के ठीक ऊपर एक लड़की के साये को देखा, जो कि किसी छिपकली की तरह सुरंग की दीवारों से चिपकी थी। उसका पूरा चेहरा जला था और वो बार बार चीख रही थी। चीख इतनी भयानक थी कि आसपास के लोगों ने भी उसे सुना। सुरंग के ऊपर काम कर रहे लोग दौड़कर सुरंग के अंदर झुककर देखने लगे तो उन्होंने देखा कि वो आदमी सुरंग के अंदर जमीन पर बेहोश पड़ा है और उसके हाथ में माचिस थी। किसी तरह उसे बाहर निकाला गया और उसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। वो आदमी जिंदा बच गया और उसने अपनी आप बीती लोगों को सुनाई और कुछ दिनों बाद ही उस व्यक्ति का मानसिक संतुलन बिगड़ गया। आज भी उन दोनों रूहों को लोग महसूस करते हैं। इस समय भी यदि आप सुरंग के बीचों बीच जाकर माचिस की तीली जलाते हैं तो एक भयानक चीख आप आसानी से सुन सकते हैं। अगर किसी घर में सालों से कोई इंसान नहीं रह रहा हो तो ऐसे घर को प्रेत बाधित घर माना जाता है, क्योंकि उस घर में ऐसा कोई वाकया हुआ होगा जिसकी वजह से उस घर में कोई बस नहीं सका होगा। ऐसे ही विश्व के मशहूर प्रेत बाधित घरों में एक घर से आपको रूबरू कराते हैं, जहां इंसान के जाने की हिम्मत नहीं होती और उस घर में आत्माओं ने अपना कब्जा कर रखा है। इस घर का नाम Whaley house है और यह अमेरिका में स्थित है। ऐसा माना जाता है कि इस घर को थॉमस वैले ने 1875 में बनवाया था और अपनी पत्नी और तीन बच्चों के साथ इस वीराने में रहने के लिए आ गए। इस घर में आने के कुछ समय बाद ही उसके छोटे बेटे की बुखार की वजह से मौत हो गई। कुछ दिनों बाद इनके दो लड़कियों का जन्म हुआ। थोड़े दिनों में उसकी पत्नी की भी बीमारी से मौत हो गई। उसके बाद थॉमस के सबसे बड़े बेटे ने एक लड़की से शादी की और फिर तलाक हो गया। इस सदमे से उसने भी आत्महत्या कर ली। इस तरह एक एक करके 1961 तक थॉमस की मौत के साथ पूरा परिवार खत्म हो गया।
अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या था इस घर में कि अचानक एक एक करके सारे परिवार के सदस्यों की मौत होने लगी थी। तो ऐसा कहा जाता है कि इस मकान को बनाते समय एक मजदूर ने फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली थी। उसकी आत्मा यहाँ घूमती थी और वही आत्मा और लोगों के मरने का कारण बनती थी। वैले परिवार को इस बात का पता होने के बावजूद यहाँ रहने को आए और मौत के काल में समा गए। अब उनके पूरे परिवार की आत्माएं इस घर में रहती हैं, इस कारण अब तक इस घर में कोई नहीं रह सका। इस घर के बारे में स्टडी करने के लिए घोस्ट हंटर्स की टीम यहाँ आई थी। वो जब रात को 12 बजे के बाद इस घर में आए तो उन्होंने इस घर में किसी के आभास और स्पर्श को महसूस किया। उन्हें बालों से ढके चेहरे दिखाई दिए जो एकदम गायब हो जाते थे। शीशों पर एकदम ताज़ा खून के धब्बे दिखाई देने लगते थे और भी ऐसे कई तथ्य थे जिनसे इस घर को प्रेत बाधित मानना पड़ा। अमेरिकन सरकार ने इस घर को म्यूजियम में बदल दिया और यहाँ आने वाले लोगों को रूहों की मौजूदगी का एहसास करवाया। तो दोस्तों, इस तरह के घर आज भी आपको पूरे विश्व में मिल जाएंगे जो आज भी सालों से बंद पड़े हैं और उनके पीछे छिपी है एक कहानी। अगर ऐसी ही कहानी और आप सुनना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज की कहानी यहीं समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।